आज के वीडियो में हम समझेंगे किस-किस तरह के डिफरेंट आइलेंड्स होते हैं आइलेंड एक पीस ओफ लैंड को कहा जाता है जो कि हर तरफ से वाटर से गिरा होता है और आइलेंड कॉंटिनेंट की कंपैरिजन में छोटे होते हैं तो अब हम समझते हैं कौन-कौन से टाइप के आइलेंड होते हैं तो six major types के आइलेंड होते हैं तो first type के आइलेंड होते हैं Tidal Islands Tidal Islands वो आइलेंड होते हैं जिनका formation पूरी तरह Tidal Action पर dependent होता है Tidal Islands दुनिया के सबसे common type के आइलेंड है और Tidal Islands usually mainland से connected होते हैं इसके example हैं जिन्दो और मौंदो, South Korea, South Michaels Mount, UK, Kremon Island, Scotland दूसरे type के आइलेंड होते हैं Barrier Island Barrier Island Coastal Landform होते हैं ये form होते हैं Waves और Tidal Action की वज़े से Barrier Islands, Storms और दूसरे Aerial Activities की वज़े से चेंज भी हो जाते हैं थर्ड type के आइलेंड होते हैं Oceanic Island इस तरह के आइलेंड इस तरह के आइलेंड कॉंटिनेंटल सेल्स पे नहीं होते हैं बलकि उसनिक फ्लोर से Rise हो कर फॉर्म होते हैं इनका ORIGIN Volcanoes की वज़े से होता है और इसे वालकिनिक आइलेंड भी का जाता है और यह island form होते हैं लावा के cool होने पर फूर टाइब के island होते हैं coral islands coral island form होते हैं coral detritus detritus यानि waste जो की पीछे रह जाता है और organic matter की वज़ा से coral islands usually tropical और सब tropical region में मौजूद होते हैं फिफ टाइब के island होते हैं continental island continental island उस टाइब के islands को कहा जाता है जो एक समय पर continent से connected थे और समय के चलते shifting की वज़ा से continent से अलग हो six type के island होते हैं artificial island इस type के islands यूमन द्वारा बनाए जाते हैं या islands tourist attraction के लिए बनाए जाते हैं example दुबाई waterfront I hope आपको ये shorter informative वीडियो पसंद आयोगी for more such videos subscribe